दोस्तों आज के इस क्लास में आप लोग का स्वागत है। आज के इस क्लास में हम बात करने वाले हैं Bihar board के क्लास 12th English 100 marks के बारे में। और English 100 marks में हम लोग का प्रोज का चैप्टर नंबर 10 चल रहा है, ठीक है, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है India through, through a traveller's eyes. मतलब एक, अ, ट्रैवलर के नज़र में भारत कैसा है उसके बारे में इस चैप्टर में बताया गया है। और ट्रैवलर कौन थे? ट्रैवलर थे पर्ल एस बक, ठीक है, और यही लिखे हैं India through a traveller's eyes, अ, अपना चैप्टर को, ठीक है। और ये जो है इनका जन्म कब हुआ है, निधन कब हुआ है, इसके बारे में भी जान लेते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे इस चैप्टर को जो हम लोग देखेंगे, आपको, अ, हिंदी और इंग्लिश में बताएंगे, किस तरीके से बताएंगे वो थोड़ा बात कर ले, इस तरीके से रहेगा, एक तरफ इंग्लिश एक तरफ हिंदी, जैसे हम अभी तक बताते आए हैं बिल्कुल उसी तरीके से सेम it is आपको पढ़ाने वाले हैं, मजेदार तरीके से। ये आप श्योर रखिए, आप इस क्लास में अगर अपना 20 मिनट टाइम समय अगर देते हैं इधर, तो आपका ये चैप्टर में आपको कोई और समरी का वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और साथ ही साथ इतना ही नहीं बल्कि आपको याद हो जाएगा सारा चीज, इतने आसान भाषा में बना बताएंगे आपको। मेनली इंग्लिश में अगर आपको कोई भी टीचर पढ़ा रहा है उनका क्या काम है, जो इंग्लिश जो आपको अगर हार्ड लगती है, थोड़ा सा टफ लगता है या फिर थोड़ा सा समझने में दिक्कत होता है, उसको आसान बनाते हैं कोई भी टीचर्स। तो वही काम हम यहाँ पे कर रहे हैं और थोड़ा सा और ज़्यादा आसान बना के हम आपके सामने पेश कर रहे हैं ताकि आपको और अच्छा लगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करें, सारे लोग तैयार हैं और जितने भी लोग अभी हैं प्रेजेंटली जो क्लास देख रहे हैं सारे लोग लाइक कर लीजिए वीडियोस को, थोड़ा बहुत लाइक वगैरह दे दीजिए, क्या जाता है, और थोड़ा बहुत सब्सक्राइब वगैरह कर लीजिए, थोड़ा सा होने दीजिए और सब्सक्राइबर क्या कर लीजिए, कर लीजिए सब्सक्राइब भी और लाइक वगैरह भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं, अरे कर लो, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अपना यहाँ पे जो है पर्ल एस बक जी जो है यहाँ पे इस चैप्टर के राइटर हैं India through a traveller's eyes के। और यहाँ पे, अ, इनका जन्म कब हुआ है, अगर इनके बारे में बात करें इनका जन्म कब हुआ है, तो देखिए इनका जन्म जो हुआ है 26 जून, अ, 1892 को, यानी 26 जून 1892 को यूनाइटेड स्टेट में इनका जन्म हुआ है, ठीक है। और यूनाइटेड स्टेट मतलब अमेरिका में, ठीक है। और इनका निधन जो हुआ है 6 मार्च उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ तिहत्तर को, यानी, अ, 6 मार्च 1973 को इनका निधन हुआ है, ठीक है, अ, यूनाइटेड स्टेट में ही। तो बस आपको ये चीज़ तो पता है, यूनाइटेड स्टेट में इनका जन्म और निधन दोनों हुआ है, ठीक है। और बस 26 जून 1892 को जन्म और निधन जो है 6 मार्च 1973। तो ये दो डेट आपको याद रखना है, ये दो डेट आपको याद रखना है। इधर कितना हुआ, इधर 8 साल हुआ और इधर कितना हुआ 73 साल। तो याद रखिएगा, बस इतना ही आपको याद रखना है। और उसके बाद जाके बस समरी को बस ध्यान में रखना है, क्योंकि आपके एग्जाम में बार-बार पूछा जाता है कि, कि write down this summary of India through a traveller's eyes. तो दिल थाम के बैठिए, सारे लोग अच्छे से पूरे रेडी हो जाइए, फ्रेश हो जाइए और अच्छे से इसको पूरे स-, शांत माइंड करके अच्छे से देखना है और सब कुछ समझ लेना है आज, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट कर ले, ठीक है, स्टार्ट कर ले।
चलिए तो कर लेते हैं स्टार्ट, कर ही लेते हैं स्टार्ट। देखो अपना यहाँ पे चैप्टर क्या है, अपना यहाँ पे चैप्टर का नाम है India through a traveller's eyes, ठीक है। एक, अ, जो ट्रैवलर है, ठीक है, एक जो मतलब बोल सकते हैं एक दार्शनिक है, एक जो घूमने आया है, उसके आँखों से, ठीक है, उसकी आँखों से हमारा भारत कैसा है, हमारा भारत, हमारा प्यारा भारत कैसा है, उसके नज़र से बुरा है, अच्छा है, क्या है, उसी के बारे में इस चैप्टर में चर्चा होगी। तो आइए पहला सेंटेंस से यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। इसमें है India through a traveller's eyes is an extract from my several words which is, uh, which is a personal, uh, record of her life, ठीक है। हर लाइफ का मतलब क्या हुआ, यहाँ पे पर्ल एस बक जी के बारे में बात हो रही है ना, पर्ल एस बक जी अपना इस चैप्टर को लिखे हैं तो वो उनके बारे में बात हो रही है। देखिए India through a traveller's eyes is an extract, uh, India through a traveller's eyes एक उद्धरण है, एक उद्धरण है, मतलब एक्सट्रैक्ट का मतलब क्या होता है, एक्सट्रैक्ट का मतलब, एक्सट्रैक्ट का मतलब होता है उद्धरण। क्या चीज उद्धरण, मतलब एक बहुत बड़ा मान सकते हैं कि मतलब, अ, किताब है या एक, अ, लेख है और उसमें से थोड़ा सा पार्ट, कुछ पार्ट, इंपॉर्टेंट पार्ट या फिर अच्छा पार्ट, उसको एक बना के एक छोटा सा, अ, चैप्टर कर दिया गया है, उसको एक, अ, एक्सट्रैक्ट बोलते हैं, ठीक है। उससे कुछ पार्ट निकाल लेना, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एक्सट्रैक्ट कहते हैं, ठीक है। तो वही चीज है यहाँ पे। अ, तो India through traveller's eyes क्या है, एक एक्सट्रैक्ट है जो कि लिया गया है माई सेवरल वर्ड्स। तो बड़ा सा ग्रंथ के बारे में जो बात की वही है माई सेवरल वर्ड्स, और इसी से निकाला गया है एक chapter India through a traveller's eyes, ठीक है। तो ये चीज क्लियर हो गया। और, अ, इसमें क्या है, माई सेवरल वर्ड्स में क्या है, इस ये जो लेख है इसमें क्या है, इसमें जो है, अ, which is a personal record of her life. और, अ, पर्ल एस बक जी जो उनका जो है ना, मतलब जो जीवन है, जो जीवनी है, उसमें ब-, उसका उनका व्यक्तिगत रिकॉर्ड है, मतलब वो जो जो किए या फिर वो जहाँ घूमने गए वो, या फिर उनके मन में क्या चीज रहा है, वही सब चीजों के बारे में इसमें पूरा लिखा गया है, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पे आगे बात करते हैं। देखिए it shows, it shows her love, uh, for the, uh, poorest people living in India, Indian, Indian village, ठीक है। It shows her love for the poorest people living in Indian village. और इसमें जो है, अ, क्या दिखाए हैं, यह भारतीय गाँव में रहने वाले सबसे गरीब लोगों के प्रति उनके प्यार को दर्शाता है। ये जो है अपना India through a traveller's eyes, ये तो सबसे पहली बात है कि माई सेवरल वर्ड से लिया गया एक उद्धरण है, ठीक है, एक लिया गया उद्धरण है जो कि उनकी, अ, जो पर्ल एस बक जी जो है उनकी जीवनी को दर्शाता है। इसमें पूरा पर, ये जो है माई सेवरल वर्ड्स जो, अ, मेन है, मेन बुक जिससे लिया गया है, माई सेवरल वर्ड्स में क्या है कि उनकी जीवनी लिखा गया है। और यहाँ पे वो जो है, अ, क्या किया है, it shows her love, और यहाँ पे प्यार दिखलाए हैं, उनका प्यार दिखलाए हैं फॉर किसके लिए, poorest people living in Indian village, जो गरीब लोग, जो बहुत ही गरीब लोग भारत में रहते हैं, उसके प्रति जो उनकी श्रद्धा है, उनका जो प्यार है, उसको यहाँ पे वो बहुत अच्छे से दर्शाए हैं, ठीक है।
तो अब चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, समझ में आ गया ना कि मतलब उनके प्रति जो भारत के गांव में जो, अ, लोग रहते हैं, बहुत ही गरीब लोग, उनके प्रति अपना, अ, प्यार, अपना जो उनकी भावना है उसको दिखाए हैं। इन दिस चैप्टर, इस पाठ में Pearl S Buck has, uh, described her visit to India, और इस पाठ में पर्ल एस बक जो है मतलब बताते हैं, वर्णन करते हैं कहाँ क्या चीज़ का, जो वो भारत में विजिट करते हैं, जो वो भारत में घूमने आते हैं। सी सेज, वो कहते हैं India had always been part of her, uh, background of her life. वो कहते हैं कि भारत उनके मतलब, म, जीवन की पृष्ठभूमि का एक जो है मतलब हमेशा, अ, एक, अ, बैकग्राउंड रहा है, भारत एक हिस्सा रहा है, ठीक है, पृष्ठभूमि का एक हिस्सा रहा है भारत। और सी हैड, और ऐसा किस लिए कहते हैं, क्योंकि सी हैड हियर्ड, वो बहुत कुछ सुने हैं, a lot more, a lot more of Indian, uh, India from her family doctor, ठीक है, वो बहुत सारे चीज़ों के बारे में सुने हैं, भारत के बहुत सारे चीज़ों के बारे में। उनका एक फैमिली डॉक्टर है जो कि भारत का है, उससे वो बहुत सारा चीज़ सुने हैं भारत के बारे में, बहुत सारे बातें वो बताए हैं family doctor. And his wife who were Indians, और, अ, उनके फैमिली जो डॉक्टर हैं उनकी पत्नी जो हैं वो भी पर्ल एस बक जी को बहुत सारा चीज़ सुनाए हुए हैं कि भारत में ऐसा है वैसा है। और कहते हैं ना कि जब दो लेडीज़ वगैरह अगर एक साथ बैठते हैं तो आपस में बहुत सारी बातें होती ही रहती है, लेकिन यहाँ पे डॉक्टर भी जो थे, फैमिली डॉक्टर उनके, वो इंडियन थे, और वो भी बतलाते हैं पर्ल एस बक जी को कि, अ, अपना भारत में बहुत सारा चीज़ है। तो कहीं ना कहीं वो सारा चीज़ जो बतलाते हैं उनके डॉक्टर, तो इनको थोड़ा सा एक ऐसा होता है कि मतलब नहीं, भारत तो घूमना चाहिए, तो ये था। सी हैड आल्सो लर्न्ड, और वो, अ, साथ ही साथ ये भी सीखते हैं कि Buddhism and, uh, the, uh, life story of Lord Buddhism, ठीक है, बुद्धा। और यहाँ पे है, अ, <coughs> उसने बुद्ध धर्म और भगवान बुद्ध की जीवन, अ, कहानी, अ, भी सुनी थी, ठीक है। और मतलब वो बुद्ध भगवान, अ, के बारे में भी सुने थे और बुद्ध, अ, जो है बुद्ध जीवन के बारे में भी वो बहुत अच्छे से सुने हुए थे। और उनके फैमिली डॉक्टर ही थे, फैमिली डॉक्टर की पत्नी थी, वो सब उनको जानकारी वगैरह देते रहते थे। आगे यहाँ पे क्या है, आगे यहाँ पे क्या है, आगे है यहाँ पे क्या चीज, चलिए इसको भी देख लेते हैं। आगे है यहाँ पे the writer had come to India not to see the Taj Mahal, Fatehpur Sikri और एनी हिस्टोरिकल पैलेस। यहाँ पे जो लेखक हैं अपने, द राइटर, द राइटर का मतलब Pearl S Buck ji, the writer had, uh, come, had come to India not to see, वो, आ, राइटर जो है भारत आते हैं नॉट टू सी, क्या चीज नहीं देखने के लिए, ताजमहल, ताजमहल नहीं देखने के लिए आते हैं, फतेहपुर सीकरी नहीं देखने के लिए आते हैं, और एनी अदर हिस्टोरिकल पैलेस, और कोई भी और जो है, अ, ऐतिहासिक जगह वगैरह देखने के लिए नहीं आते हैं, बल्कि हर मिशन, उनका जो उद्देश्य था, वाज टू, uh, सी, किसको देखने का, एंड लिसन, देखने और सुनने का, to the young intellectuals of Indian cities and the peasant in the, uh, village. वो, uh, भारत इसलिए आए हैं, भारत में आने का उनका एक ही उद्देश्य है कि वो, अ, जो भी शहर के बहुत बड़े-बड़े बुद्धिजीवी लोग हैं उनसे वो मिले, भारत के शहर में जो रहने वाले बहुत बुद्धिजीवी लोग हैं उनसे मिले, और खास करके उनसे भी मिले जो भारत के गांव में रहते हैं, पीजेंट्स। पीजेंट्स का मतलब क्या होता है? किसान, ठीक है, पीजेंट्स का मतलब क्या होता है? किसान। तो वो भारत में, अ, के गांव में रहने वाले जो भी किसान वगैरह हैं उनसे भी मिलने के लिए आए हैं। मतलब एक शहर में जो बुद्धिजीवी लोग रहते हैं, जो मतलब, अ, यंग इंटेलेक्चुअल्स, इंटेलेक्चुअल्स का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ बुद्धिजीवी, ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ? बुद्धिजीवी। जो शहर में युवा बुद्धिजीवी लोग रहते हैं उनसे मिलने, और खास करके गांव में जो किसान रहते हैं उनसे मिलने के लिए वो भारत आए थे, बल्कि वो कोई ताजमहल, फतेहपुर सीकरी वगैरह देखने के लिए नहीं आए थे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर। आगे देखिए, she, uh, found thousands of young intellectuals, uh, trained in English, uh, schools were jobless in India. और वो देखते हैं कि बहुत सारे हजारों, uh, जो यु-, यु-, युवा बुद्धिजीवी लोग हैं जो कि मतलब इंग्लिश स्कूल से पढ़े हैं और फिर भी आज वो जॉबलेस हैं, वो बेरोजगार हैं, वो उनके पास कोई नौकरी वगैरह नहीं है। तो यहाँ पे वो चीज़ बताते हैं। देखिए यहाँ पे क्या बताया गया है, जो लेखक हैं अपना पर्ल एस बक जी, वो कोई भी, अ, फतेहपुर सीकरी, ताजमहल या फिर कोई और अदर ऐतिहासिक जगह वगैरह देखने के लिए नहीं आए थे, बल्कि वो आए थे जो शहर में जो युवा बुद्धिजीवी लोग रहते हैं, यंग इंटेलेक्चुअल्स रहते हैं, और गांव में जो पीजेंट्स रहते हैं, जो पुअर पीजेंट्स रहते हैं, जो गरीब किसान वगैरह रहते हैं, उनसे वो मिलने आए थे, उनकी बातों को सुनने, उनकी बातों को देखने आए थे, उनके रहन सहन को देखने आए थे कि वो लोग कैसे रहते हैं, ठीक है। और, अ, उन्होंने देखा कि शहर में जो बुद्धिजीवी लोग हैं, युवा बुद्धिजीवी लोग, अक्सर वो लोग, अ, मतलब इंग्लिश स्कूल में पढ़ते हैं और फिर भी वो लोग जॉबलेस रहते हैं। तो वो चीज़ यहाँ पे वो देखे हैं। उसके बाद आगे क्या है, आगे यहाँ पे है, अ, the writer stayed with an Indian, uh, family, uh, in a village. Writer जो अपने हैं पर्ल एस बक जी, वो गांव में एक, अ, अ, भारतीय, अ, परिवार में रहते हैं, ठीक है, भारतीय परिवार में आके रुकते हैं, वहां पे ठहरते हैं गांव में, ठीक है। और, अ, Indians had great reward, uh, for great man and women. और वो देखते हैं कि भारतीय, भारतीयों में क्या है ना कि जो भी महान व्यक्ति, जो पुरुष या महिलाएं होती है, उनके प्रति बहुत ज़्यादा सम्मान होती है। जैसे अगर बात करें अपने लोग के अंदर क्या है, अ, सम्मान की बात करें तो क्या अपने लोग के अंदर जो है मदर टेरेसा का सम्मान है? ऑब्वियस सी बात है। क्या हम लोग, अ, महात्मा गांधी या, अ, मतलब अपना बोल सकते हैं भगत सिंह या फिर और भी अच्छे अच्छे जो भी लोग हैं, अगर हम लोग के, अ, मन में क्या उनके प्रति भावना नहीं है, हम लोग, अ।
उनको बहुत ज़्यादा मतलब, अ, ऐसा है कि बहुत ज़्यादा वैल्यू वगैरह नहीं देते हैं, है ना। तो मतलब हम लोग बहुत ज़्यादा मानते हैं ऐसे लोगों को जो बहुत, अ, ग्रेट पीपल होते हैं, जो महान पुरुष होते हैं, तो उनकी बहुत हम लोग इज्जत करते हैं, है ना। अ, तो वही चीज़ यहाँ पे बताया गया है। आगे है she found deep, uh, devotion, uh, deep, uh, devotion for, uh, Gandhi ji among Indians. और वो देखते हैं कि गांधी जी से भी गहरी भक्ति पाई, मतलब डिवोशन का मतलब क्या होता है, भक्ति। गांधी जी के प्रति भी भारतीयों में बहुत ज़्यादा भक्ति है, ठीक है, बहुत ज़्यादा भक्ति है। अब हालांकि सिचुएशन ऐसा है कि बहुत लोग गांधी जी को हेट करते हैं, बहुत लोग गांधी जी को बहुत प्यार करते हैं, लेकिन सही जो बात है ना कि हम आपको शुरू में भी बोले थे जब इंडियन सिविलाइजेशन कल्चर का चैप्टर चल रहा था गांधी जी का, उस समय भी हम आपको बताए थे गांधी बनना बहुत मुश्किल है और भगत सिंह बनना एक दिन का काम है। ऐसा नहीं है कि भगत सिंह जी अच्छे नहीं हैं, बहुत अच्छे हैं, अ, गांधी जी भी अच्छे हैं, लेकिन यहाँ पे देखो बात ये आती है, अ, जो एक लॉजिक है, गांधी बनना बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। उसके लिए आपको बहुत दिनों तक बहुत, अ, अपने आप में मतलब, अ, एक परिवर्तन लाना होगा। और, अ, वही आप, अ, भगत सिंह जी आप एक दिन में जाके बन सकते हो। जाओ किसी को मतलब कोई गलत कर रहा है उसको जाओ दो थप्पड़ दो, और उसके बाद वही गांधी जी उसमें बहुत अलग हैं। वो मतलब, अ, अगर कोई भी मतलब, अ, गलत कर रहा है तो उसको प्यार से समझाते हैं, उनका दो, अ, उनका अलग तरीका है, मतलब हर लोगों का अपना अपना अलग तरीका है। तो वही गांधी जी बनना बहुत मुश्किल है। और उन्होंने यहाँ पे देखा कि भारतीयों में क्या है, गांधी जी के प्रति एक भक्ति पाई, बहुत, अ, गहरी भक्ति उन्होंने पाई। और आगे यहाँ पे है Indian people are religious, uh, minded, और भारतीय लोग जो है ना बहुत ही धार्मिक मानसिकता के हैं, धार्मिक विचारों वाले होते हैं, अ, तो वो यहाँ पे पाए। और आगे यहाँ पे देखिए it had the best and the worst both aspect, और इसका जो है मतलब अच्छा और बुरा दोनों पहलू है। सही बात है, धार्मिक जब लोग रहते हैं तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब, अ, क्या होती है, अच्छा और बुराई दोनों मिलती है। कभी, अ, एक धर्म दूसरे धर्म के प्रति बुराई या फिर जो भी है, अ, तो वो सारा चीज़ होते रहता है अक्सर। तो, अ, बहुत सारा चीज़ अच्छाई भी होती है, गह मतलब, अ, बुरी भी होती है, तो वही चीज़ यहाँ पे ये द-, बताए हैं। देखिए इसमें यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि वो लोग भारतीय परिवार में मतलब पर्ल एस बक जी जाते हैं, वहाँ रुकते हैं और वो देखते हैं कि महान पुरुषों और महिलाओं के लिए हम लोग के अंदर बहुत ज़्यादा जो है ना इज्जत होती है। महात्मा गांधी के प्रति भी हम लोग को, हम लोग के अंदर बहुत ज़्यादा गहरी भक्ति पाई। भारतीय लोग धार्मिक विचारों वाले होते हैं, अ, इनके, अ, इसके जो है सबसे अच्छे और बुरे दोनों पहलू हैं, है ना। आगे चलिए, आगे यहाँ पे है, आगे यहाँ पे क्या है, इसमें है the writer wrote, the writer wrote a book come my beloved on her visit to India, ठीक है। और, uh, यहाँ पे जो राइटर हैं मतलब अपना पर्ल एस बक जी, वो, uh, लिखते हैं एक किताब कम माय बिलव्ड नाम का, कम माय बिलव्ड नाम का एक किताब लिखते हैं। जब वो इंडिया विजिट करते हैं उसके बारे में, उसी के ऊपर कि इंडिया में वो क्या-क्या चीज़ देखें। Most American could not appreciate it, और ज़्यादातर अमेरिकन जो लोग हैं वो लोग, अ, इसको मतलब, अ, क्या कहते हैं, अप्रिसिएट मतलब, अ, कहते हैं ना कि मतलब उसको ज़्यादा ऐसा है कि सराहना नहीं किए, मतलब ज़्यादा उसको, अ, वैल्यू वगैरह नहीं दिए, सा-, सराहना नहीं किए, अप्रिसिएट नहीं किए उसको, तो वो चीज़ है। लेकिन बट लेकिन her book is not puzzlement to Indians reader, Indian readers, ठीक है। और लेकिन उनकी ऐसी बुक है जो कि भारतीय, अ, पाठकों के लिए कोई पजल का काम नहीं है, कोई जो है मतलब पहेली नहीं है, उनके लिए उनकी भावना है, वो जो सोचते हैं एक्चुअली वही बात यहाँ पे वो लिखे हैं कम माय बिलव्ड बुक में। इन दिस एक्सट्रैक्ट, और इस उद्धरण में she had shown her love for the people, uh, of India and, uh, try to show the feelings of Indian people. और इस उद्धरण में उन्होंने, अ, जो, अ, उनका जो, अ, मतलब <coughs> प्यार है, अ, अपना जो प्यार है भारतीय, अ, भारतीय लोगों, अ, के प्रति, तो उस भावना को यहाँ पे वो दर्शाए हैं। वही चीज़ है, इस उद्धरण में उन्होंने भारत के लोगों के लिए अपना प्यार और, अ, भारतीय लोगों की भावनाओं, अ, को दिखाए हैं। तो यहाँ तक आपको कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, यहाँ तक आपको सब अच्छे से समझ में आ गई है ना, कोई दिक्कत वगैरह कहीं से कोई दिक्कत होगी तो आपके लिए, अ, कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, आप पूछ सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या देखने को मिला कि जो वो भारत में विजिट किए, जब भारत में वो घूमने आए उसके ऊपर कम माय बिलव्ड नाम का एक पुस्तक लिखे, और अधिकांश अमेरिकी लोग जो है इसकी सहारना, सराहना नहीं किया, अप्रिशिएट नहीं की। क्यों करेंगे? इंडिया के बारे में बड़ाई किया गया है, इंडिया के लोगों के बारे में जो अच्छाई है उसको दर्शाया गया है, तो अमेरिका के लोग ज़्यादा उतना सराहना इसको नहीं की। लेकिन, अ, जो भारतीय पाठक है उसके लिए वो बहुत अच्छा एक, अ, मतलब पुस्तक था, और साथ ही साथ उनके लिए पहेली वगैरह नहीं था, ठीक है। उनके लिए तो मतलब उनकी जो वो सामने देख रहे हैं उनके दिल की बात थी। और इस उद्धरण में उन्होंने भारत के लोगों के लिए अपना प्यार और भारतीय लोगों की भावनाओं को दिखाए हैं यहाँ पे इस पुस्तक में, ठीक है। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं ना। अब देखिए, अब आपको, अ, क्या करनी है, जैसे आप एक बार देख लिए, अब आप दोबारा प्ले करके आप इसको, अ, हिंदी और इंग्लिश, अ, आप सिंपल बात है, आप इंग्लिश में जो है जितना भी सारा चीज़ था, जैसे यहाँ पे जो आप देखे हैं, अ, ये सारा चीज़ इंग्लिश वाला सारा चीज़ आप अपने कॉपी में नोट डाउन कर लीजिएगा ताकि इसको आप याद करके रखें, ठीक है। और, अ, बाकी मेरे ख्याल से अब आपको समझ में आ गई होगी। और एक बार और हम आपको थोड़ा सा शॉर्ट में बता देते हैं समरी को, तो थोड़ा सा और रुकिए, और ये आप जब हम आप भी आपको समरी दोबारा से अच्छे से बताएँगे तो इसमें आपको एक, अ, स्टोरी के रूप में आपको आपके माइंड में बैठ जाएगी, ठीक है। अभी देखिए, और हाँ एक और चीज़, अगर आपको लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन वगैरह के साथ में पढ़नी है अच्छे तरीके से तो आप EducationBaba ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, वहाँ पे आपको पढ़ाई मिल जाएगा, ग्रामर वगैरह का भी साथ में मिल जाएगी। और साथ ही साथ आपको अगर आ, कोई भी सब्जेक्ट में साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स के कोई भी सब्जेक्ट में अगर दिक्कत लग रही है, Education BABA app open करिए और वहाँ से आप जो है मतलब अपना कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी सब्जेक्ट अगर ऐसा लग रहा है कि आपका वीक है, नहीं पढ़ाई हो रही है सही से, तो आप उस Education BABA app से कोर्स ले सकते हैं। बहुत ही प्रॉपर वे में आपको क्लासेस मिलेगी, नोट्स वगैरह सारा चीज़। तो उसके लिए आपको कोई भी दिक्कत वगैरह होती है तो सबसे पहली बात है आप इस नंबर पर दो नंबर दिया गया है, इस पर आप कॉल कर सकते हैं। और बाकी तो Education BABA app पे बहुत अच्छा फीचर्स वगैरह सब दिया ही गया है, पेड में भी बहुत सारा चीज़ है, फ्री में भी बहुत सारा चीज़ है। अभी चलिए यहाँ पे एक बार हम आपको शॉर्ट में समझाते हैं इस चैप्टर को। देखिए ये तो अपना लिखा गया पर्ल एस बक जी के द्वारा। इनका जन्म 26 जून अठारह सौ बिरानवे को होता है और 6 मार्च 1973 को इनका निधन भी हो जाता है। उसके बाद जो है ये आ, इसमें जो है ये एक्सट्रैक्ट है, ये एक उद्धरण है जो कि लिया गया है किससे, माई सेवरल वर्ड से, ठीक है। माई सेवरल वर्ड से ये उद्धरण लिया गया india through a traveller's eyes. और इसमें माई सेवरल वर्ड्स में जो है पर्ल एस बक जी का एक अपना क्या है, अपना उनका जीवनी लिखा गया है, ठीक है। और इसमें उन्होंने भारतीय गांव में रहने वाले गरीब लोगों के प्रति प्यार को दर्शाए हैं, ठीक है। और पर्ल एस बक जी जो है ना आ, <coughs> भारत में अपनी यात्रा का वर्णन किए हैं इसमें। और जहाँ तक बात करें तो भारत में हमेशा मतलब उनके जीवन में ना भारत भारत का जो है बैकग्राउंड हमेशा रहा है, पृष्ठभूमि उनके जीवन में हमेशा रहा है। क्यों? क्योंकि उनके उनके जो फैमिली डॉक्टर हैं, उनके जो पारिवारिक डॉक्टर हैं, चिकित्सा हैं, चिकित्सक हैं, वो और उनके पत्नी, ये दोनों भारतीय थे। और पर्ल एस बक जी को उनसे बहुत कुछ जानने सीखने को मिला, भारत के बारे में, बुद्ध के बारे में जाने, बुद्ध जीवन के बारे में वो जाने। उसके बाद जहाँ तक बात करें तो आ, वो भारत आए, ठीक है। पर्ल पर्ल एस बक जी तो भारत आए बाद में, और उसके बाद जो है भारत में वो बस ताजमहल, फतेहपुर सीकरी या फिर कोई ऐतिहासिक जगह देखने के लिए नहीं आए, बल्कि वो भारत आए इसलिए कि शहर में जो बुद्धिजीवी, युवा बुद्धिजीवी लोग रहते हैं उनसे मिल सके और जो भी गांव में पीजेंट्स यानी किसान वगैरह रहते हैं उनसे मिल सके, ठीक है। तो इसके लिए वो भारत आए और यहाँ के किस यहाँ पर आके जब वो देखे तो ये देखे कि मतलब <coughs> जो भी मतलब युवा बुद्धिजीवी लोग जो थे वो क्या थे, मतलब अंग्रेजी स्कूल में तो पढ़े हुए थे लेकिन फिर भी वो बेरोजगार थे। और उसके बाद आगे क्या है, और जब पर्ल एस बक जी गांव गए तो वहाँ पे भारतीय परिवार के साथ रहे और उन्होंने देखा, उन्होंने देखा कि जो महान लोग होते हैं, चाहे महिला या पुरुष होती है, तो उनके अंदर जो होती है ना, मतलब बहुत ज़्यादा इज्जत होती है अपने महान पुरुषों महिलाओं के लिए, ठीक है। तो वो चीज़ उन्होंने देखा। महात्मा गांधी के प्रति भी उन्होंने बहुत गहरी जो है आ, क्या पाई, भक्ति पाई कि महात्मा गांधी को भी बहुत लोग बहुत सराहना करते हैं, बहुत भक्ति उनके, मतलब ऐसा है कि गहरा भक्ति है महात्मा गांधी के साथ भी। और उसके बाद भारतीय लोग धार्मिक होते हैं, उनको ये पता चला, ठीक है। और मतलब धार्मिक होते हैं तो इसके साथ में अच्छी और बुरी सब पहलू उन्होंने देखा, ठीक है। लेखक ने अपनी भारत की यात्रा जो उन्होंने किया उसमें वो कम माई बिलव्ड नाम का एक पुस्तक लिखी, लेकिन अधिकांश जो अमेरिकी लोग हैं वो उनको सराहना नहीं किया उस पुस्तक का, लेकिन भारतीय पाठक के लिए वो बहुत अच्छा बुक साबित हुआ, उसके लिए वो कोई पहेली नहीं रहा, ठीक है।
तो इस पूरे कह सकते हैं, इस पूरे, अ, जो आपका एक्सट्रैक्ट है जो लिया गया है, अ, अपना माई सेवरल वर्ड से, इसमें जो है ना मतलब, अ, पर्ल एस बक जी जो हैं भारत के लोगों के प्रति अपना प्यार और भारतीय लोगों की भावनाओं को दिखाए हैं बहुत अच्छे तरीके से, बहुत ही खूबसूरती से दिखाए हैं। तो उम्मीद है कि आपको यहाँ पे सब समझ में आ गया होगा, अच्छा लगा ना सारा चीज़। अ, जो भी हो जैसा हो आप नीचे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसा लगा, आपको यहाँ पे कितना समझ में आया, ये आप निश्चित रूप से हमें बताइएगा। बहुत अच्छा लगता है जब आप कुछ प्यारा सा कमेंट करते हैं, या फिर, अ, जो कमी रहती है अगर आप वही चीज़ अगर बताते हैं तो हम उसको अगले क्लास में ऑब्वियस सी बात है सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो जो भी आप सोचते हैं, जैसा सोचते हैं, तो आप नीचे कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है। और बाकी लाइक तो कर लेना है, कर लीजिए और कर ही लीजिए जाके, ठीक है। तो करते हुए ही जाना है। और चैनल को सब्सक्राइब देख लीजिएगा, लाल बटन अगर आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन वगैरह ऑन कर लीजिएगा ताकि रेगुलरली वीडियोस वगैरह आते रहे। और आज शाम में इसका सात बज के पंद्रह मिनट पे, अ, शाम में इसका टेस्ट होने वाले है। इसमें जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं वो आपको मिल जाएगी। नीचे प्लेलिस्ट का लिंक है, आप जाके, अ, पीछे जितने भी चैप्टर्स हैं सभी का अच्छे से, अ, समरी, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस वगैरह अच्छे से देख सकते हैं, ठीक है। तो प्लेलिस्ट में जाके अगर कोई भी चैप्टर्स आपका छोटा हुआ है तो आप उसको देख लीजिए। बाकी Education BABA App वगैरह इंस्टॉल कर लीजिए। और जाते जाते बस like comment share, okay, tata bye bye.